प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक लक्ष्मण श्रवण कड़ू वार्ड नंबर 10 काकड़े लेआउट सावनेर का सड़क दुर्घटना आज सुबह सावनेर थाना क्षेत्र के हेटी बाईपास रीठी पारडी शिवार में होने की घटना उजागर हुई।
मिली जानकारी के अनुसार मृतक लक्ष्मण कड्डू सावने वेकोली में कामगार है। दिनांक 19 को ड्यूटी से लौटकर घटनास्थल क्षेत्र में ही अपने खेत अपनी हीरो स्प्लेंडर मोटरसाइकिल क्रमांक M H forty B U five zero nine five से खेत गए थे। कई बार घर नहीं लौटते थे, इसी कारण वह देर रात तक घर नहीं लौटा, जिससे घर वालों ने कोई चिंता नहीं की। आज सुबह घटना की जानकारी मिलते ही एपीआई शिवाजी नागवे, हवलदार अतुल खोडनकर और सहयोगियों ने मौके पर पहुंचकर घटनास्थल का मुआयना कर सामाजिक कार्यकर्ता हितेश बंसोड़ को उनकी एम्बुलेंस लेकर बुलाया और शव को पोस्टमार्टम के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र में पोस्टमार्टम के लिए रवाना कर थानेदार मारुति मुलुक के मार्गदर्शन में आगे की जांच शुरू कर दी है। मृतक का बेटा अनिकेत लक्ष्मण कड्डू ने पुलिस को दी शिकायत में कहा कि घटनास्थल पर संदिग्ध स्थिति से साफ नजर आता है कि उसके पिता के सिर पर के घाव, वाहन के हेडलाइट कवर पर खून और केवल वाहन का पेट्रोल टैंक थोड़ा सा चपक होना और दोनों सामने इंडिकेटर टूटे होना। घटनास्थल पर अभी भी दो चप्पलें हैं, इसलिए संदेह है कि यह दुर्घटना नहीं बल्कि हत्या का मामला है, जिसकी उच्च स्तरीय जांच कर न्याय दिलाने की मांग की। हालांकि यह घटना पहली नजर में आकस्मिक दुर्घटना की प्रतीत होती है, लेकिन मृतक के परिवार द्वारा दिए गए घटनास्थल के संदिग्ध अवस्था को ध्यान में रखते हुए उसी दिशा में जांच की जा रही है। थानेदार मारुति मुलुक ने विश्वास व्यक्त किया है कि शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर आगे की जांच की जा रही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद सारी स्थिति स्पष्ट होकर जांच में आसानी होगी और घटना की सच्चाई का पता चलेगा। घटना के दोषियों पर उचित कार्रवाई करने की बात इस अवसर पर थानेदार मुलुक ने कही। सावनेर से BCN news के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।